आप पूरी तरह से तभी स्वस्थ होते हैं जब आपका तन मन दोनों ही स्वस्थ हो। अगर इनमें से कोई एक भी चीज़ स्वस्थ नहीं या कोई दिक्कत है तो हम पूरी तरह से स्वस्थ होने का दावा नहीं कर सकते हैं। तन मन के स्वस्थ होने से आप पूरी तरह से स्वस्थ कहलाएंगे। मानसिक स्वास्थ्य के लिए उचित पोषण अत्यंत आवश्यक होता है। अगर आपकी मानसिक स्थिति सही नहीं है या आपका दिमाग सही से काम नहीं करता नहीं तो आप बहुत से काम ऐसे हैं जिन्हें करने में सक्षम नहीं हो सकते हैं। हमारा खाद्य कई मानसिक स्वास्थ्य बीमारियों के विकास, प्रबंधन और रोकथाम में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। यहाँ हम आपको बताएंगे कि कौन से हैं वो आहार जो आपके दिमाग को स्वस्थ रखकर उनकी कार्य क्षमता बढ़ाएंगे। यह हैं कुछ खाद्य पदार्थों को शामिल करके कोई भी मानसिक फिटनेस को बढ़ावा दे सकता है। मानसिक स्वास्थ्य के लिए सबसे बेस्ट आहार अंडे। जी हाँ, नदी हमारी सेहत के लिए तो बेहतरीन होते ही हैं, लेकिन यह इसके साथ साथ हमारे मानसिक स्वास्थ्य के लिए भी बहुत बेहतरीन होते हैं। अंडे में प्रोटीन के उच्च स्रोत होते हैं। इसके अलावा अंडे कोलीन का भी प्रमुख स्रोत है जो हमारी याददाश्त के लिए बहुत ज़रूरी होता है। इससे हमारी याददाश्त को मजबूत बनाए रखने में मदद मिलती है। कुछ स्विस शोधकर्ताओं के अनुसार अंडे या अन्य प्रोटीन युक्त खाद्य पदार्थ खाने से समस्त ज्ञान संबंधी प्रदर्शन में सुधार कर सकते हैं। अगर आप रोज सुबह नाश्ते में उबले अंडे खाते हैं तो इससे आपको काफी लंबे समय तक भूख नहीं लगती और आपको वजन कम करने में भी मदद मिलती है और यह आपके मानसिक स्वास्थ्य के लिए भी बहुत अच्छा होता है। अलसी। अलसी की तासीर बहुत ज़्यादा गर्म गर्म होती है जिसका इस्तेमाल लोग सर्दियों में जमकर करते नहीं। यह हमारी इम्यूनिटी को मजबूत बनाती है और यह मानसिक स्वास्थ्य का भी ख्याल रखती है। अगर आप चाहते हैं कि आपका दिमाग सही प्रकार से काम करे तो अलसी आपके लिए काफ़ी मददगार हो सकती है। इसमें पाए जाने वाले गुण हमारे दिमाग की काया क्षमता बढ़ाने में बहुत मददगार हैं, क्योंकि अलसी में मौजूद अल्फा लिनोलेनिक एसिड प्रचुर मात्रा में होता है, जो संवेदी जानकारी प्रक्रिया सेरेब्रल कॉर्टेक्स के कामकाज को बेहतर बनाता है। अगर आप अपने मस्तिष्क की शक्ति बढ़ाना चाहते हैं तो आपको इन सर्दियों में इनका सेवन करना होगा। ओट्स मानसिक स्वास्थ्य के विकास के लिए बहुत उपयोगी माना जाता है। ओट्स में कार्बोहाइड्रेट की भरपूर मात्रा होती है जो शरीर की चयापचय क्रिया में ओट्स को पचने में काफी समय लगता है। इससे शरीर को लंबे समय तक ऊर्जा और ग्लूकोज की आपूर्ति होती रहती है। ग्लूकोज मस्तिष्क के लिए ऊर्जा का प्राथमिक स्रोत है। इस तरह ओट्स लंबे समय तक मस्तिष्क को ऊर्जा प्रदान करता रहता है। ओट्स का सेवन आजकल वैसे भी बहुत ज़्यादा बढ़ गया है क्योंकि यह स्वास्थ्य के लिए बहुत फायदेमंद होता है।
कार्बोहाइड्रेट। इसके पहले अभी हमने बताया था कि किसी प्रकार ओट्स में कार्बोहाइड्रेट होने के कारण यह हमारे दिमाग के लिए अच्छा होता है। एक अध्ययन के अनुसार जो लोग अपने आहार में कार्बोहाइड्रेट नहीं लेते, उन लोगों में कार्बोहाइड्रेट लेने वालों की तुलना में स्मृति आधारित कार्यों का प्रदर्शन खराब होता है। इस लिए बेहतर मानसिक स्वास्थ्य के लिए अपने आहार में कार्बोहाइड्रेट युक्त पदार्थों को शामिल करें। कार्बोहाइड्रेट आपको अनाज, साबुत अनाज और डेयरी उत्पादों से मिलता है। इससे आपकी याददाश्त बहुत अच्छी बनेगी। अखरोट मानसिक स्वास्थ्य को सही रखने वाला अद्भुत आहार है जो आपको होशियार बनाने में मदद करता है। अखरोट में कुछ विशिष्ट प्रकार के एंटीऑक्सीडेंट और ओमेगा ऋण तीन फैटी एसिड होते हैं जो मस्तिष्क की शक्ति बढ़ाने में आपकी मदद करते हैं। सुबह नाश्ते के समय अखरोट का सेवन बहुत ही फायदेमंद होता है। पत्तेदार सब्जियां। हरी पत्तेदार सब्जियां मानसिक फिटनेस के साथ ही समग्र स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छी रहती है। एक शोध के अनुसार हार्वर्ड मेडिकल स्कूल के शोधकर्ताओं के अनुसार जो महिलाएं हरी पत्तेदार सब्जियां जैसे पालक या फिर सलीबधारी सब्जी या जैसे फूलगोभी खाती है, वह हरी सब्जियां कम खाने वालों की तुलना में संज्ञानात्मक गिरावट की धीमी दर का अनुभव करती हैं। हमारे द्वारा दी गई जानकारी को पहले करके देखें, उसके बाद अगर आपको हमारा ये तरीका पसंद आए तो हमें कमेंट द्वारा ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को वह अगली वीडियो देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कर हाशमी डॉट कॉम चैनल और हाँ बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं ताकि आप हाशमी डॉट कॉम की हेल्थ संबंधी जानकारियों की वीडियो सबसे पहले देख पाएं।